गणतंत्र दिवस के अवसर पर nagpur श्रमिक पत्रकार संघ, तिलक पत्रकार भवन ट्रस्ट और nagpur के पत्रकार क्लब ने बुधवार शाम को प्रेस क्लब सिविल लाइन में कार्यक्रम का आयोजन किया।
कार्यक्रम के पहले विशिष्ट अतिथि वरिष्ठ संपादक एस एन विनोद थे। इस अवसर पर पत्रकारों के मेधावी बच्चों को सम्मानित किया गया। इसमें सृष्टि शिरीष बोरकर, हेमंत सालोदकर, हर्षिता बिपिन कुमार सिंह, उर्वशी जितेंद्र सोनकामले, पलक सत्येंद्र भारद्वाज और 12 वर्षीय मास्टर साईराज सुहास नाई सभी को सम्मानित किया गया। इस अवसर पर पत्रकारिता के क्षेत्र में अतुलनीय कार्य करने वाले पत्रकारों को सम्मानित किया गया। वरिष्ठ पत्रकार प्रभाकर दुपारे, दैनिक लोकसत्ता के राम भाकरे, दैनिक तरुण भारत के आनंद मोहरिल और मुख्य अतिथि राज्य आबकारी निरीक्षक के आर चौधरी को मेधावी सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दैनिक लोकमत वृत्ता के संपादक श्रीमंत माने को भी सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में ऑर्केस्ट्रा स्वरधुरा ने मधुर स्वरों में रंग भर दिया। देश विदेश में मशहूर सिंगर राजेश दुर्गकर, ईशा रनाडे और अभिजीत कड्डू ने पुराने और नए फिल्मी गानों पर परफॉर्म कर दर्शकों का दिल जीत लिया। ध्वनि शुभम गंगोत्री और रीना पुरी द्वारा बयान। सबसे पहले राम भाकरे ने सदगुरु समर्थ की गणेश वंदना गाकर ओंकार स्वरूप गाना शुरू किया। श्रेया हेमंत सालोदकर ने भी मधुर गीत प्रस्तुत किया। नरेश डोंगरे ने ये मौसम बेईमान है गाने पर प्रस्तुति देकर दर्शकों की तालियां बटोरी और युगधर्म प्रेस के राजेश्वर मिश्रा ने भी गीत प्रस्तुत किया। बैंड के साथ सिंथेसाइजर पर राजा राठौर, तबले पर प्रशांत नागमोटे और ऑक्टोपस पर सजन्या बारापात्रे थे। प्रेस क्लब और तिलक पत्रकार भवन ट्रस्ट के अध्यक्ष प्रदीप कुमार मैत्रा, nagpur श्रमिक पत्रकार संघ के अध्यक्ष शिरीष बोरकर और महासचिव ब्रह्मशंकर त्रिपाठी के साथ साथ मुख्य अतिथि एस एन विनोद सहित nagpur के वरिष्ठ पत्रकार प्रभाकर दुपारे, महेश उपदेव, चेतन कुलकर्णी, विश्वास इंडोरकर, राजेश्वर मिश्रा, नाइस नीरज नंदन, चंद्रकांत अनेकर, परितोष प्रमाणिक, अनुपम सोनी, शेखर सोनी, पराग जोशी, मीरा टोले, महेंद्र अकांत, मनीष सोनी और मनोहर कोटेकर मौजूद थे और प्रेस टीम के सदस्य इस समय मौजूद थे। साथ ही पत्रकार भवन और प्रेस क्लब के कर्मचारी ने बहुत मेहनत की। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur।